यूपी के डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। केशव जी, मैनपुरी से डिंपल यादव चुनाव लड़ रही हैं, आपकी पार्टी से Raghuraj Singh Shakya को टिकट दिया गया है, क्या सोच करके, क्या देख करके?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी मैनपुरी लोकसभा सीट को पहले भी जीत सकती थी, लेकिन आदरणीय नेता मुलायम सिंह जी के प्रति भारतीय जनता पार्टी सदैव सम्मान का भाव रखती थी और कभी भी मैं 2014 और 2019 दोनों चुनाव जानता हूं, नेताजी के खिलाफ प्रचार करने के लिए हमारे कोई वरिष्ठतम नेता जो माननीय प्रधानमंत्री जी या माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी उस समय के नहीं गए थे। अब यह दुर्भाग्यपूर्ण रहा, दुखद रहा कि नेताजी का निधन हो गया और मैनपुरी सीट रिक्त हो गई। मैनपुरी सीट परंपरागत तरीके से भाजपा की ही है और इस उपचुनाव के साथ वहाँ कमल खिलेगा और फिर आने वाले समय में निरंतर कमल खिलता रहेगा।
ये, ये बात थोड़ी सी हजम नहीं हो रही है कि आप कह रहे हैं मैनपुरी की सीट भाजपा की सीट रही है, लेकिन हमेशा से वहाँ समाजवादी पार्टी और इनफैक्ट यादव परिवार का कब्जा रहा है।
नहीं, ये आप कुछ समय की बात कर रहे हैं, लेकिन वो भारतीय जनता पार्टी की सीट है। वहाँ का राजनीतिक दृष्टि से जो वातावरण है, हमने दो विधायक हमारे वहाँ मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र से जीते हुए, तीन विधानसभा क्षेत्रों में हम लोग नहीं सफलता प्राप्त कर पाए हैं, लेकिन उनके कारण कुछ और रहे होंगे। लेकिन लोकसभा में आजमगढ़ लोकसभा और रामपुर की लोकसभा को जितने अंतर से जीता गया है, उससे बहुत बड़े अंतर से भारतीय जनता पार्टी के लोकसभा के प्रत्याशी श्री Raghuraj Singh Shakya जी, आप विश्वास रखिएगा, वहाँ की जनता कमल का फूल खिलाना चाहती है, क्योंकि सपा को वोट देने का मतलब कोई मतलब नहीं है, ना देश में उनकी सरकार, ना प्रदेश में उनकी सरकार, वो क्या करेंगे?
लेकिन अखिलेश तो कह रहे हैं कि मुलायम सिंह यादव के नाम पर वोट दें, उनके काम पर वोट दें, उनके चेहरे पर वोट दें, उन्हें अंतिम श्रद्धांजलि दें।
नहीं तो आदरणीय मुलायम सिंह जी के नाम पर वोट केवल उनको क्यों मिलेगा, भाजपा को भी मिलेगा। क्या कोई मुलायम सिंह जी के प्रति हमारा बैर भाव नहीं था? ये तो अंदर की बात है कि यदुवंशी भी इस बार भाजपा के साथ है।
अच्छा, Raghuraj Singh Shakya को वोट देने के पीछे कुछ फैक्टर्स ऐसे जो चर्चा में आ रहे हैं कि एक तो शाक्य बिरादरी से हैं, यादवों के बाद सबसे ज़्यादा संख्या शाक्यों की वहाँ पर है। दूसरा, वो शिवपाल यादव के बेहद करीबी हैं। कल नामांकन हो रहा था डिम्पल यादव का और शिवपाल यादव वहाँ नहीं गए थे, तो ऐसे माना जा रहा है कि शिवपाल यादव कहीं ना कहीं Raghuraj Singh Shakya को सपोर्ट करेंगे तो ये विक्ट्री आपके पास हो सकती है।
नहीं देखिए, हम तो सबसे कहते हैं, श्री अखिलेश यादव जी भी सपोर्ट करते हैं श्री रघुराज शाक्य जी को, क्योंकि उनको ज़रूरत नहीं है, वो जा कर के अभी उन्होंने दो दो लोकसभा छोड़ दिया है, अब यहाँ लड़ने के लिए आ गए। अभी दो अभी लोकसभा के चुनाव उन्होंने खाली की ना सीट, एक आजमगढ़ की, दूसरी रामपुर की, ये तो दुखद कारण से खाली हो गई है। तो जो भी समर्थन देना चाहता है उसका स्वागत है और वहाँ पर श्री रघुराज शाक्य जी निश्चित तौर से बड़े अंतर से विजयी होंगे। और रामपुर का जो उपचुनाव हो रहा है, खतौली का जो उपचुनाव हो रहा है, जहाँ हमारे श्री आकाश सक्सेना जी प्रत्याशी बनाए गए हैं रामपुर में, और श्रीमती राजकुमारी सैनी जी बनाई गई हैं खतौली में। ये दोनों प्रत्याशी भी जीतेंगे। तीनों जो उपचुनाव हो रहे हैं तीनों में कमल खिलेगा।
इस बार मैनपुरी में बड़े नेता जाएंगे, मोदी जी जाएंगे क्या वहाँ?
मोदी जी के उपचुनाव में मोदी जी की जाने की जरूरत नहीं है। हम लोग यहाँ उत्तर प्रदेश में आदरणीय मुख्यमंत्री जी, हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी, हम सब लोग इतने सक्षम हैं कि माननीय मोदी जी को यह उपहार कमल का फूल खिला करके उत्तर प्रदेश से जो चौंसठ सांसद हम 2019 में जीते थे, छाछठ हो गए हैं आजमगढ़ और रामपुर मिला करके, सड़सठ हो जाएंगे यूपी से सांसद मैनपुरी को मिला करके।
अच्छा, आखिरी सवाल है, खतौली की सीट का आपने जिक्र किया तो विक्रम सिंह सैनी की सदस्यता चली गई है। आप हमेशा समाजवादी पार्टी पर परिवारवाद का आरोप लगाते हैं और उनकी पत्नी राजकुमार सैनी को टिकट दे दिया है।
ये परिवारवाद नहीं है। परिवारवाद यह होता है कि एक ही परिवार का पार्टी का अध्यक्ष हो, एक ही परिवार का सांसद विधायक हो, और कभी उसी पार्टी की सरकार बन जाए तो उसी पार्टी का मुख्यमंत्री हो, उसी पार्टी का प्रधानमंत्री हो, जैसे कांग्रेस केंद्र में रही। तो परिवारवाद उसको मानिए आप। परिवारवाद किसी को की पत्नी उनकी सदस्यता गई, उनकी पत्नी को पार्टी ने फीडबैक लिया, पार्टी का फीडबैक लिया, क्षेत्र का फीडबैक लिया, सबकी डिमांड थी कि नहीं विक्रम सिंह सैनी जी की पत्नी को वहाँ पर प्रत्याशी बनाना चाहिए और उनको विधायक बनने का अवसर देना चाहिए, सबका आशीर्वाद उनको मिलेगा। तो पार्टी ने जो जीतने लायक होता है उसके पक्ष में फैसला लेती है और वह फैसला परिवारवाद की श्रेणी से बहुत बाहर है। श्री अखिलेश यादव जी के परिवारवाद और भाजपा के ऊपर इस प्रकार के आरोप का उचित नहीं।
तो उपचुनाव में जो परंपरा लगातार देखने को मिल रही है, चली आ रही है कि लगातार बीजेपी आजमगढ़ हो, रामपुर हो या गोला चुनाव हो, सब जगह आप जीत के आए हैं, ये क्रम बरकरार रहेगा, दावा करते हैं?
निश्चित निश्चित तौर से बरकरार रहेगा और जनता भाजपा के साथ है, भाजपा के प्रति विश्वास है, भाजपा के लिए समर्थन है और भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद देकर के लोग ये मानते हैं कि अगर एक कमल के फूल की हम बटन दबाएंगे तो पता नहीं कितने लोगों के जीवन में खुशहाली का रास्ता साफ करेंगे। मैनपुरी में थोड़ी बहुत जो गुंडागर्दी बची है वह आप भरोसा रखिए कि मैं लोकसभा में कमल खिलने के बाद उसका भी अंत हो जाएगा और इस बार कम से कम 50 परसेंट से ज़्यादा वहाँ बाकी वोट तो हमें दे ही रहे हैं, यादव का भी वोट हमें मिलेगा।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya हैं, बड़ा दावा कर रहे हैं कि इस बार मैनपुरी की सीट भाजपा की झोली में जाएगी और हर जाति का, हर बिरादरी का वोट उन्हें मिलेगा, भले ही वो यादव क्यों ना हो। कैमरामैन फैसल के साथ संजय त्रिपाठी, ABP News, लखनऊ।